ओम शान्ती 27.1.2022 की साकार मुरली मीठे बच्चे तुम्हारे सुख के दिन अब आ रहे हैं लोक लाज कल्योगी कुल की मर्यादाएं छोड़ अब तुम कमाई करो बाप से पूरा वर्षा लो प्राश्न अंत्मती सुगती किस पुरुशार्थ से होगी उत्तर बाबा कहते बच्चे तुमने अब तक जो कुछ पढ़ा है उसे भूल सिर्फ एक बाद याद रखो चुप रहो अपने को आत्मा समझ बाप की याद में रहने का पुरुशार्थ करो बाप बच्चों को कोई तकलीफ नहीं देते लेकिन दर्वदर होने से बचाते हैं गरीब बच्चे जो शादी आदी के लिए करजा लेते हैं बाबा उससे भी छुड़ा देते हैं बाबा कहते हैं बच्चे तुम पवित्र बनो तो अंत्मती सुगती हो जाएगी गीत धीरजधर मनवा ओम शांती यह गीत है भक्ती मार्ग का वह इनका अर्थ समझते नहीं हैं सिर्फ बच्चे ही जानते हैं अब बरोबर हमारे सुख के दिन आ रही हैं जिसके लिए हम पुरुशार्थ कर रहे हैं जितना पुरुशार्थ करेंगे उतना सुख मिलना है श्रीमत पर जोली भरते हैं भक्ति मार्ग को कहा जाता है ब्रह्मा की रात, उन्हों को यह पता नहीं है कि पतित पावन बाप कब आएंगे, अब तुम बच्चे जानते हो कि कल्युक के अंत और सत्युक के आदी को ही संगम युक कहा जाता है, अब तुम उन्हों को कुम्ब करण की नींद से जगाते हो, मनुष्य याद करते हैं एक पतित पावन ज्यान सागर बाप को उस सागर को तो याद नहीं करते जिससे यह पानी की नदिया निकलती है वहां तो नदियों का संगम है सागर और नदियों का नहीं है वहां तो नदियों का संगम है सागर और नदियों का नहीं है खूबी है तो सागर और नदियों के मेले में सागर तो जरूर चाहिए न सत्युकी स्थापना करने वाला ही सच्चा बाप सच्ची कहानी नर से नारायन बनने की सुनाते हैं याद भी उनको ही करते हैं कि हे पतित पावनाओ तो जब परमात्मा आए तब ही कहा जाए आत्माओं और परमात्मा का मेला संगम का यह है सच्चा सच्चा मेला तुम लिख सकते हो यह आत्मा और परमात्मा का एक ही पुरुशोत्तम संगम युक पर मेला लगता है जिस से पतित स्रष्टी बदल पावन जरूर बनती है वह है पावन दुनिया यह है पतित दुनिया यह है सच्चा मेला जबकि पतित पावन बापा कर पतित आत्माओं को पावन बनाए साथ ले जाते हैं परमात्मा और आत्माओं का मेला लगता है पतित दुनिया को पावन बनाने के लिए तो इसका कार्टून भी बनाना चाहिए बाबा यह सब एडवांस में समझाते हैं त्रिवेनी पर अकसर करके शिवरात्री पर ही जाते हैं तो यह सब समझाने का भी नशा चड़ना चाहिए जो अच्छा समझाने वाला होगा वह युक्ती से समझाएगा नहीं तो बित-बित करता रहेगा कुम्ब का मेला सच्चा और जूटा सिद्ध करना चाहिए यह है संगम जबकि पतिद दुनिया पावन दुनिया बनती है तो सच्चा सच्चा मेला यह है वह कुम्ब करन की अज्यान नीद में सोय हुए है परमात्मा के लिए सरविवयापी कह देते है वह तो पतिद पावन है उनको तो आना है पावन बनाने तुम जानते हो यह एक ही पुरुशोत्तम संगम युग है जिसमें चड़ती कला होती है सत्युक के बाद फिर नीचे गिरना ही है जो समय बीता वह कहेंगे पूरा हुआ पुराना होते होते बिलकुल ही पुराने बन जाएंगे तुम्हारी स्वास्तिका भी ऐसी बनाई हुई है सतो प्रधान, सतो, रजो, तमो तुम जानते हो हम अभी बाप से सदा सुख का वर्शा पाने का पुरुशार्थ करते हैं बाबा पुरुशार्थ भी बहुत सहच कराते हैं कोई तकलीफ नहीं और ही दरबदर होने से बचाते हैं शादी आदी में कितना खर्चा होता है गरीबों को तो करजा लेकर भी शादी करानी पड़ती है बाबा इन करजे आदी से भी छुडाते हैं नर्क में गिरने से भी बचाते हैं तो खर्चे आदी से भी बचाते हैं, इसलिए यहां गरीब बहुत आते हैं, कितनी अच्छेची कन्याय आती थी, अचानक काम का तूफान आया, सगाई की शादी कर ली, शादी करके फिर पच्छता आती हैं, यह बड़ी भूल हो गई, टाइम लगता है न, तो बाप कितनी बचाने की कोशिश करते हैं, साहुकार तो आना सकें, वह न खुदवर्षा पाते, न रचना को सच्ची कमाई करने देते, गरीबों में भी बहुत गंदी रस्मरिवाज है लोक लाज कुल मर्यादा मार डालती है, कोई बच्चे बच्चियां ठीक नहीं पड़ते हैं, तो दोजक में चले जाते हैं, बाप दोजक से निकालने आये हैं, कोई नहीं निकलते हैं, जानवर तो नहीं जो नाक में रस्ती डाल बचाएं, समझाते रहते हैं, बाप बच् पती आये तो बच्चा ना आये इसलिए खिट पिट होती है समझाते तो बहुत अच्छी रीती है मूल बात है पवित्रता की बच्चे लिखते हैं बाबा क्रोध आ गया तो समझाया जाता है तुम बच्चों पर क्रोध क्यों करते हो क्रश्ने के लिए दिखाते हैं जसोदा हाथ बांध उखरी से बांध देती थी परन्तु ऐसी बात है नहीं वहां तो मर्यादा पुरुशोत्तम बड़े रमनीक बच्चे होते हैं यहां भी कोई-कोई बच्चे बड़े अच्छे होते हैं बात करने की बहुत फजीलत रहती है यहां तो धेर बच्चे हैं कोई-कोई तो श्रीमत पर चलते ही नहीं है काईदे पर चलते नहीं काईदे भी तो है ना मिल्टरी में काम करने वाले पूछते हैं वहां खाना पड़ता है बाबा क्या करें? बाबा कहते हैं कोशिश करो शुद्ध चीज खाने की लाचारी हालत में द्रश्टी दे कर खाओ और क्या करेंगे? डबल रोटी तो मिल सकती है शहैद, मक्खन, आलू ले सकते हो जिस चीज की आदत पड़ गई तो फिर चलता रहेगा हर बात में पूछना पड़े बाबा तो बहुत सहच कर देते हैं सबसे अच्छा है पवित्र बनना कोई-कोई बच्चे ऐसे होते हैं जो घर को ही उड़ा देते हैं बाब की मिलकियत को उड़ाए नाम-बदनाम कर देते हैं तुम बच्चों की बुद्धी में अब है कि हमारे सुख के दिन आ रहे हैं, तो क्यों ना हम पुरुशार्थ कर उचे ते उचा पद पाएं। पुरुशार्थ से ही मरतबा मिलेगा। ममा बाबा तक्तन अशीन होते हैं, ज्यान ज्यान एश्वरी सो फिर राज राज एश्वरी बनेंगे। तुम को भी ईश्वर ज्यान देते हैं, तो तुम भी यह ज्यान उठाए फिर आप समान बनाएंगे, तो राज राज एश्वरी बनेंगे। माबाप को फॉलो करना चाहिए, इसमें अंधश्रद्धा की कोई बात नहीं, सन्यासियों के फॉलोर्स बनते हैं, परंतु फॉलो तो करते नहीं, जिनको सन्यास धर्मे में जाना है वो घर में ठहरेंगे नहीं, उनसे सन्यासी बनने का पुरुशार्थ जरूर होगा ड्रामा अनुसार ही भक्ती मार्ग शुरू हुआ है, सतो रजो तमों में तो सब को आना है, सबसे पहले शुरी कृष्ण को देखो, उनको भी 84 जन्म लेने हैं जरूर, अब अंतिम जन्म में होंगे तब तो फिर शुरू में आएंगे लक्ष्मी नरायन नंबर वन, सो फिर लास्ट में हैं, फिर नंबर वन में आएंगे उन्हों को जगतनात किसने बनाया, कब वर्शा मिला, तुम बच्चे जानते हो, संगम पर उनको यह वर्शा मिला है सारी राजधानी स्थापन होनी है ब्रामणोंने 84 जन्म लिये हैं, जो अभी पाट बजा रहे हैं यह बड़ी समझने की बाते हैं परंद कोई क्या धारणा करते, कोई क्या, इसमें है पुरुशार्थ की बात बाप प्रजा पिता ब्रह्मा के मुख द्वारा सम्मुख कहते हैं बाप प्रजा पिता ब्रह्मा के मुख द्वारा सम्मुख कहते हैं मैं आया हूँ, मुझे याद करो, तो योग से तुम्हारे विकर में विनाश होंगे आत्मा कहती है, हाँ बाबा, मैं इन कानों से सुनता हूँ शरीर विगर आप राजियों कैसे सिखलाएंगे शिव जैनती भी है, जरूर मैं आता हूँ, परन्तु कोई को पता नहीं पढ़ता है बाबा समझाते हैं, मैं कल्प कल्प ब्रह्मा के तन में ही आता हूँ जिसने 84 जन में लिये हैं, इसमें बदली हो ना सके यह राज-राजेश्वर था, फिर अब ज्यान-ज्यानेश्वर बन, फिर राज-राजेश्वर बनना है यह बना-बनाया ड्रामा है, गाया भी जाता है ब्रह्मा, विश्नु, शंकर प्रजा पिता तो ब्रह्मा को ही कहेंगे विश्नुव शंकर को तो नहीं कहेंगे प्रजा माना मनुष्य कहते हैं मनुष्य को ही देवता बनाता हूं रचना कोई नई नहीं करते हैं बाबा पूछते हैं बच्चे अभी स्वर्ग में चलेंगे वारी जाएंगे मैं आया हूँ अब मुझे याद करो जितना हो सके देहधारियों की याद कम करते जाओ हाँ तुम कर्म योगी हो दिन में भल सब कुछ करो परन्तु साथ साथ ऐसी याद में रहो जो अंत में भी मेरी याद रहे नहीं तो जिनके साथ लगन होगी वहाँ जन में लेना पड़ेगा ग्रहस्त व्यवहार में रहते बाप को याद करने में मेहनत लगती है बाप कहते हैं रात को जागो तुम्हारी तवियत खराब नहीं होगी योग से तो और ही बल मिलेगा स्वदर्शन चक्रधारी बन चक्र फिराओ हे नींद को जीतने वाले लाडले बच्चे जिसका रथ लिया है उनको कहते हैं तुम जानते हो राज-राजेश्वर भी यह बनते हैं तो नींद को जीतना है दिन में तो सर्विस करनी है बागी कमाई रात को ही करनी है भक्त लोग सुबह सवेरे उठते हैं गुरु लोग उनको कहते हैं माला फेरनी है धन्दे में तो नहीं फेर सकेंगे कोई-कोई अंदर पॉकेट में माला फेरते है तो सवेरे उठ याद करना चाहिए विचार सागर मन्थन करना चाहिए याद से ही विकर्म विनाश होंगे एवर हेल्दी बनना है तो एवर याद करना है तब अंतमती सुगती हो जाएगी बहुत भारी पद मिल जाएगा इसमें धक्के खाने की बात नहीं चुप रहना है और पढ़ना है बाकी जो कुछ पढ़ा है उसे भूल जाना है बच्चे अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है आत्मा ही शरीर द्वारा काम कराती है करन करावनहार आत्मा है परमपिता परमात्मा भी आकर इन द्वारा काम कराते हैं आत्मा भी करती और कराती है यह सब points अच्छी रिती धारण करें तब लायक बने जो समझ कर फिर दूसरों को समझाते हैं बाबा उन्हें लायक समझते हैं स्वर्ग में उच्पद पाने के वह लायक है जो समझते ही नहीं उनको नालायक समझेंगे उच्पद पाने का जो समझते ही नहीं उनको नालायक समझेंगे उच्पद पाने का बाप तो कहते हैं लायक बनो राजारानी बनने के लिए उनको ही सपूत बच्चा कहेंगे यह समझने की बाते हैं और कुछ करना नहीं है सब बातों से बाबा छुड़ा देते हैं सिर्फ एक बात याद करनी है अंतकाल जो स्त्री सिम्रे जो सर्विसेवल बच्चे होंगे वह बाबा की मुरली से जट कार्टून बनाएंगे विचार सागर मंधन करेंगे बच्चों को सर्विस करनी है बाप की आश्रवाद सर्विसेवल बच्चों पर रहती है आश्रवाद भी नमबरवार होती है यह बेहत का बाप सभी के प्रती कहते हैं follow mother father follow mother father यह तो शिवाबा से knowledge लेते हैं ब्रह्मा उचपद पाते हैं तुम क्यों नहीं अब follow करेंगे तो कल्प कल्पांतर उचपद पाएंगे अभी fail हुए अच्छा मीठे मीठे सिखिलिदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और good morning रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार good morning और नमस्ते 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 धारणा के लिए मुख्य सार पहला बाप की आशरवाद लेने के लिए सर्वे सेवल बनना है आप समान बनाने की सेवा करनी है अभी ज्यान ज्यानेश्वरी बन फिर राज राजेश्वरी बनना है दूसरा एक बाप की याद में रहने की महनत करनी है किसी देहधारी में लगाव नहीं रखना है नींद को जीतने वाला बन रात में कमाई जमा करनी है वरदान अपने स्नेह के शीतल स्वरूप द्वारा विकराल ज्वाला रूप को भी परिवर्तन करने वाले स्नेही मूर्थभव स्नेह के रिटर्न में वरदाता बाप बच्चों को यही वरदान देते हैं कि सदा हर समय हर एक आत्मा से हर परिस्तिती में इसनेही मूर्थ भव कभी भी अपनी सनेही मूर्थ इसनेही सीरत इसनेही व्यवहार इसनेही के संपर्क समंध को छोड़ना भूलना मत चाहे कोई व्यक्ति, चाहे प्रकर्ति, चाहे माया कैसा भी विकराल रूप ज्वाला रूप धारण कर सामने आए लेकिन उसे सदा इसनेह की शीतलता द्वारा परिवर्तन करते रहना इसनेह की द्रश्टी, व्रती और क्रती द्वारा इसनेही स्रश्टी बनाना स्लोगन कठनाईयों को पार करने से ताकत आती है इसलिए उनसे घबराओ मत लवलीन इस्तती का अनुभाव करो लवलीन इस्तती वाली समान आत्माएं सदा के योगी है योग लगाने वाले नहीं लेकिन हैं ही लवलीन अलग ही नहीं है तो याद क्या करेंगे स्वतह याद है ही जहां साथ होता है तो याद स्वतह रहती है तो समान आत्माओं की स्टेज साथ रहने की है समाए हुए रहने की है अच्छा ओम शान्ती आप दिश्टी यूही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिश्टी यूही दे ते रहो बाबा